हेलो स्टुडेंट्स मैं अमदुला कंसारी लेक्ट्र इलेक्ट्रिकल इंजिनेरिंग जीपीसी जालावाव टीटीसी एलाइडीसी के इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आप सभी रास्वागत करता हूं कि अबने लिए सब्जेक्ट है पाउसिंस फर्स्ट उसका चेप्टर नमबर आठ बायोगैस इनर्जी उसके बारे में पढ़ेंगे विद्ट इसके स्टार्ट करेंगे आज का से समय आज हम बायोगैस एनर्जी का इंट्रोक्शन पाइट पढ़ेंगे इस एक्ट्चूल में ह होती क्या है और इसकी क्या-क्या प्रोपर्टीज है क्या-क्या इसके कंपोजिशन है उसके बारे में पढ़ेंगे तो अच्छा जी शुरू करते हैं कि सबसे पहले कि इंट्रोड़क्शन पार्ट वाट इस बायो गेस जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बायो जो सब्धे किससे को रिपरजन करता है जीव जन्तूं को या जेविक चीजों को या वो चीजें जो की एक्चोर में ओर्गेनिक है और जिसमें कार्वन के कंपाउंड है हम ठीकिन तो देखते हैं कि हम अ बायो गेस है क्या बायो गेस इस दव वर्ड कंपोज्ड ओ बायो एल्जीं है जो बाया ओ इस वर्ड है कि सेभी मूनाव है बायो एड गैस है मतलब जो और गेलीनिक जैसेश है ऊंका गांड फ Pang करका ओ और गेजेस या फिर ओर्गेनिक चीजों से बनने वाली जो गेस है या या यह जिए जी चीजों से बनने वाली गेस है वह कुन से कराईगी भायो गेस करेंगी। ठीकि ना। typically byogas refers to a mixture of gases produced in result of breakdown of organic matter by the process of anaerobic fermentation बाइगेस क्या है जो किस इन प्रेकटाउन से पेदा होती है जो प्रिक्रिया है उसमें जो ऑगनिक मेटर मेटर ऑगनिक मेटर शोल पार्टिकर में टूपते हैं करें के वह स् tenth परकूरी आघए चाहिकरता है किकल यह वाद तो जो यह परिकलिया है जिस प्रिकलिया से का वोल्त अनरोम Ben 58 ficім प्रिमन ठेशन में जो बड़े ऑर्गनिक मौलकूल से उनका degradation होगा उनका breakdown होगा तो इससे जो as a result जो gas निकलती है या mixture of gas निकलता है जो हम क्या बोलते है बायो gas बोलते है अब यह anaerobic fermentation क्या है तो anaerobic fermentation या anaerobic digestion is a biochemical degradation process that convert complex organic material into methane and other byproducts जो complex organic material है complex organic material की जो महलेश्ट का है अपने उसको sugar बोल सकते हैं तो यह जो complex organic material है इनका degradation होगा small less particles and further more degradation और उससे कौनसी gas methane carbon dioxide other gases release होती है और और byproducts बिलते हैं और यह जो process होगी वो किसके पर अप्सेंस में होगी है in the absence of oxygen ठीक ना तो anaerobic digestion is a biochemical degradation process that convert complex organic material into methane and other byproduct in the absence of oxygen ठीक बायोगेस केन बीप्रोदूस फ्रम रोव मेटरिल सच अज आगरे अगरेकल्टर वेस्ट अनिमल वेस्ट मॉनिसिपल वेस्ट प्लांट मेटरियल सीवेज ग्रीन वेस्ट और फूड वेस्ट जो बायोगेस है दो जो भी जीव जन्तियों से प्राप्त जो उनके अप्शु्ष्छ पदार्त होते हैं उसमें क्या क्या आगया हमारे मल्मूत्र आगया जानवरों का मल्मूत्र आगया गोबर वागेरा जो रिखेंगेशं मौनिसिपल वेस्ट में जो मतलब अपने घरों में जो हम तोइलेट वगरा यूच करते है तो उसके लावा नालियों से जो और गैनिक प्रदाथ प्राप पॉड़ेश्ट के रहाएं जड़ें हो गई तहनी आ हो गई ठीक है तो प्लांट मेटरियल में जाता सी वेज्ट ग्र इन्वेस्ट यह सब सारे में में आनेरोबिक फिर्मनेशन करते हैं तो उसके फल स्रूप हमें बायोगेस प्राप्त होती है थीक है प्रॉपर्टीज और भी पाइज जो है इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज होगी उसके बारे में पढ़ेंगे ठीक है तो सबसे पहले इस रिन्यूवेबल एंड क्लीन एनेर्जी सोर्स हम जानते हैं कि धरती पर जो और वेश्ट यह भी हमेशा वालेबल रहने वाले हैं और उसके साथ साथ क्या होगा कि यह वेश्ट का जो जितने भी और वेश्टिंग का इस तरह से क्या वह रहा है ठीक है तो यह वेश्टेज हमारे जो किसी काम के नहीं देते उनका प्रोडक्शन हम इसके लिए एक यूसफुल बायोगेस प्रोडक्शन के लिए खर रहे हैं तो इसकी भी महात्रा जो है वह जितम ना के बराबर होगी ठीक है इसलिए यह एक उर्जा का भी एक साफ सुत्रा श्रौत है उसके बाद बायोगेस इस नौन को सिक यह जरीली नहीं होती कलर लेस हाँ- यह बिल्कुल कलर लेस होती है एक रंग रहीन होगी यह दिखा नहीं देगी एंड़ फ्लेमेबल गेस फ्लेमेबल एक नहीं वडेंस वैट यह एक एल्यक्तैवे हीट एनरजी जो प्राप्त हरी हो कि उसकी क्वांटिटी कितनी है वो केलोरिफिक वैल्य को डेनोट करता है जो बायो गेस वैल्य क्या है 20 मेगा जूल जब एक मिटर क्यूब बायो गेस को हम दोहन करेंगी या उसको जलाएंगे तो हमें 20 मेगा जूल और तो 4700 किलो के लिए उर्जा प्राप्त होगी इट्स अल्मोस्ट ट्वंटी परसेंट लाइडर देन एयर यह हवासे 20 परतिजर तक हलकी होती है इट केन भी लिक्विफाइज अट प्रेशर ओफ अबाउट 47.4 किलोग्राम पर संटीमिटर की पर संटीमिटर स्कॉर्ण तो जो बायो गेस है गेसी स्फों में लेकिन इसको हम लिक्विफाइब भी कर सकते हैं लिक्विफाइब करने के लिए मुसको प्रेशराइज करना सब्सक्राइब करते हैं वह माइनस बीएंसी डिग्री बीएंसी पॉइंट एक डिग्री सिल्सिस तक का हो सकता है और री मुविंग कारबन डायोकसाइड हाइड्रोजन स्लफाइड मॉइस्चर एंड कंप्रेशिंग इंट इंटू सिलें अंडर मेक इजी ली यूजेवल ट्रांसपोर अप्लिकेशन एंड और सब्सक्राइब कर सकते हैं और आसानी से को हम ट्रांसपोर्ट पर आसानी से कर सकते हैं इसका इंग्निशन टेम्परेचर है वह साल अच्छे साल सास्व तक होता है डेंसिटी इस 1.214 किलोग्राम पर मीटर क्यूब जो इसकी देंसिटी है वह 1.214 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होती है अब देखते हैं कि इसका कंपोजिशन क्या है इसका कंपोजिशन सबसे ज्यादा होता है इसलिए यह हमारे लिए यूजर वाले क्यों क्योंकि मीथेन को हम व्यूव goo काममें लेते हैं थिए भी मीथेन न सका कंपो बचास से प्चैतर प्रतिसक तक हो सकता है ठीकि उसके बाद कारबन डायोकसड मीथेन के बाद सबसे बड़ा कंपोजिशन होता है वहा चांप और उसकी मात्रा कितने हो सकती 25 से 45 प्रक्राइब तक उसके बाद है फिर इसमें वाटर वेपर या पानी की वास्प है वह है जो कि यह जो परकिलिया होती है इसमें जो केमिकल कमपोजिशन एज बाइब बनते हैं मीथेन के अलावव वाटर वेपर भी है ठीक है तो उसकी जो इसमें जो कमपोजिशन है वह एक से 7% तक हो सकती है उसके बाद इसके कमपोजिशन जीसे कि oxygen nitrogen नाइट्रोजन जैन यह नाजए में उपलब लेती है उसके बाद अमोनिया है थे पर यह बहुत ही कम मात्रा में की परसेंटेज लेस्दिन वान परसेंट यह यह आपर जो कंपोशचेर्ट को बोल सकते हैं कि ग्रीन हाउस ग्रेसे लेकिन फिर फिर भी एंवार्मेंट के लिए तोड़ी आनिका रहा है लेकिन इसकी जो मात्रा है बहुत कमें से लिए हम बोल सकते हैं कि यह साथ के साथ हमेशा इसको प्रोडूस कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास और यह बाइडिया में डेली मिल जाते हैं आसानी से इसलिए एक रिनेवल और नवीन करनी है साधन भी है ठीक है तो यह था इंट्रोडक्शन और बान्ट इसमें अधारी मुद्टर इसाथ कि एक क्लेकत है क्तल्ध होते हैं जाताओ म कर्से इसकैन संन्हें जांत्रोडशक्त भाइसे मां प्ड़ंट नियुक के मिन सब्सक्राइफ ऑी वेप्षा皆さん है नियूत क्योंुकून। झाल झाल